जय श्री कृष्णा, हमारे चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। मूंगफली में काफ़ी सारे पोषक तत्व होने के कारण उसे गरीबों की बादाम कहा जाता है और सींगदाना यानी कि मूंगफली का उपयोग हम रसोई में ज़्यादातर करते हैं। बारिश के मौसम में इस तरह की छिलके वाली फ्रेश मूंगफली हमें market में आसानी से मिल जाती है। तो आज हम घर पर आसान तरीके से मूंगफली को प्रेशर कुक यानी कि उबालना सीखेंगे। उसके लिए मैंने एक किलो अच्छी सी फ्रेश और बड़ी साइज़ की मूंगफली को दो से तीन बार पानी से धोकर उसे 20 मिनट के लिए पानी में भिगो कर रखा था ताकि उसके छिलके के ऊपर जो भी मिट्टी लगी हो वो सब निकल जाए। फिर उसे एक छन्नी में निकाल लेंगे और उसमें से सारा पानी ड्रेन आउट करेंगे। अब एक बड़ा सा गहरा सा प्रेशर कुकर लेकर उसमें मूंगफली को ट्रांसफ़र करेंगे और मसाले में हम डेढ़ चम्मच हल्दी पाउडर और स्वादानुसार या दो चम्मच नमक ऐड करेंगे। अगर आप व्रत उपवास में खाने के लिए बना रहे हो तो हल्दी पाउडर को स्किप करें और रेगुलर नमक की जगह पर आप सेंधा नमक भी डाल सकते हैं। उसमें आठ कप यानी कि दो लीटर जितना पानी ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे ताकि हल्दी पाउडर और नमक पानी में अच्छे से डाइल्यूट हो जाए। फिर कुकर का ढक्कन लगाकर पाँच से छः सीटी हो तब तक हम उसे मीडियम फ्लेम पर प्रेशर कुक करेंगे। ये मूंगफली गर्मा गर्म और ठंडी दोनों तरीके से खाने का मज़ा ही काफ़ी अलग होता है। छः सीटी हो जाए, फिर गैस बंद करके कुकर का प्रेशर रिलीज़ हो तब तक हम उसे रहने देंगे। पंद्रह से बीस मिनट के बाद अब ढक्कन खोलकर चेक करेंगे। मूंगफली अच्छे से प्रेशर कुक हो गई है। आप इसे गर्मा गर्म खा सकते हैं और इसमें से चाट भी बना सकते हैं। और अगर आपको इसे स्टोर करना हो तो उसमें से सारा पानी छान कर एक से दो दिन तक हम इसे रेफ्रिजरेटर में स्टोर भी कर सकते हैं। तो अब आपको market में से उबली हुई मूंगफली खरीदने की आवश्यकता नहीं है, आप घर पर आसान तरीके से उसे उबाल सकते हैं। तो video पसंद आया हो तो उसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो ऐसी इजी और क्विक रेसिपीज़ देखने के लिए उसे सब्सक्राइब करके बाजू में दिए गए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाले सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो फिर मिलेंगे एक ऐसी इजी और क्विक रेसिपी के साथ। Thanks for watching this video.